हमें यहाँ पर कहा जा रहा है list in order from smallest to largest. तो यहाँ पर हमारे पास कुछ क्वांटिटीज़ हैं और हमें इन्हें छोटे से बड़े के ऑर्डर में लगाना है। और मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि ये जो क्वांटिटीज़ दे रखी हैं हमें, इनमें absolute वैल्यू के साइन के अंदर हमारे पास कुछ एक्सप्रेशंस भी हैं। तो इन्हें निकालने के लिए हम पहले इन एक्सप्रेशंस को सिंप्लीफाई करेंगे, उसके बाद इन सभी के absolute वैल्यू निकालकर इन्हें छोटे से बड़े के ऑर्डर में लगाएंगे। तो ये तो एक बात हो गई, लेकिन absolute वैल्यू क्या होती है ये भी एक बार दोहरा लेते हैं। तो किसी नंबर की absolute वैल्यू ज़ीरो से उस नंबर के बीच की डिस्टेंस को कहते हैं। डिस्टेंस फ्रॉम ज़ीरो हमें absolute वैल्यू दे देता है। और अगर हमें दूसरा तरीका देखना हो तो एक दूसरा तरीका ये भी है कि अगर हमें किसी भी नंबर का absolute वैल्यू निकालना है तो हम उस नंबर का पॉजिटिव वाला वर्जन ले लें। यानी कि अगर हमारे पास कोई नेगेटिव नंबर है तो हम उसका साइन अगर चेंज कर दें और उसे पॉजिटिव ले लें तो वो हमें उसका absolute वैल्यू दे देगा। और अगर हमारे पास कोई पॉजिटिव नंबर है तो हमें साइन चेंज करने की ज़रूरत ही नहीं है, वो नंबर ही उसका absolute वैल्यू है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला नंबर है हमारे पास यहाँ पर फाइव। तो फाइव की absolute वैल्यू कितनी होगी? तो ज़ीरो और फाइव के बीच की डिस्टेंस फाइव ही होती है, तो इसलिए इसकी जो absolute वैल्यू है वो फाइव ही होगी। इसे हम नंबर लाइन से भी समझ लेते हैं। यहाँ पर अगर मैं नंबर लाइन ले लूँ एक, यहाँ पर है ज़ीरो, तो इसके आगे इसके राइट हैंड साइड में कहीं हमारे पास यहाँ पर फाइव होगा। तो ज़ीरो और फाइव के बीच की जो डिस्टेंस है ये फाइव के बराबर है, इसलिए इसकी absolute वैल्यू फाइव ही होगी। चलिए अब दूसरी वाली क्वांटिटी ले लेते हैं। अभी हमें नाइन माइनस सेवन की absolute वैल्यू निकालनी है, नाइन माइनस सेवन की। तो पहले हम इस अंदर वाले एक्सप्रेशन को सॉल्व कर लेते हैं। तो नाइन माइनस सेवन ये हमें दे देता है टू। इसका मतलब हुआ कि हमें टू की absolute वैल्यू निकालनी है। तो टू भी ज़ीरो के राइट हैंड साइड पे आता है, तो टू आएगा ज़ीरो के राइट में यहाँ पर, और ज़ीरो और टू के बीच की डिस्टेंस भी टू के बराबर है, तो इसकी absolute वैल्यू भी टू के बराबर होगी। चलिए अब ये थर्ड वाला एक्सप्रेशन ले लेते हैं। ये जो थर्ड वाला एक्सप्रेशन है इसमें हमें फाइव माइनस फिफ्टीन इसकी absolute वैल्यू निकालनी है। तो पहले हम इस अंदर वाले एक्सप्रेशन को सॉल्व करते हैं। तो फाइव माइनस फिफ्टीन ये बराबर होता है नेगेटिव टेन के, ये बराबर होता है नेगेटिव टेन के, और हमें नेगेटिव टेन की absolute वैल्यू निकालनी है। तो नेगेटिव टेन हमारे नंबर लाइन पर ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड पर लाई करेगा, तो नेगेटिव टेन होगा कहीं यहाँ पर।
और absolute वैल्यू दरअसल ज़ीरो और इस नेगेटिव टेन के बीच की डिस्टेंस होगी। तो ज़ीरो से नेगेटिव टेन पर पहुंचने के लिए हमें टेन यूनिट्स कवर करने होंगे, इसलिए इसकी absolute वैल्यू हो जाएगी टेन। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर हमारे पास पॉजिटिव नंबर ही है तो वही उसकी absolute वैल्यू होती है, लेकिन अगर हमारे पास एक नेगेटिव नंबर है तो हम यहाँ पर इसका साइन अगर चेंज कर दें, अगर हम नेगेटिव टेन की जगह पॉजिटिव टेन ले लेते हैं तो हमें ये इसकी absolute वैल्यू दे देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमें ज़ीरो की absolute वैल्यू चाहिए, हमें निकालना है ज़ीरो की absolute वैल्यू। तो अगर हम इस नंबर लाइन पर देखें तो ज़ीरो तो हमारा यहीं पर लाई करता है, तो ज़ीरो से ज़ीरो की डिस्टेंस बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि ज़ीरो ही होगी, तो ज़ीरो की absolute वैल्यू ज़ीरो ही होती है। ठीक है, अब हम ये लास्ट वाला एक्सप्रेशन ले लेते हैं। यहाँ पर हमें नेगेटिव थ्री, नेगेटिव थ्री की absolute वैल्यू निकालनी है। तो नेगेटिव थ्री की absolute वैल्यू, यहाँ पर बस हमें ये जो साइन है इसे पॉजिटिव कर देना होगा, इसे फ्लिप कर देते हैं हम। तो नेगेटिव थ्री का पॉजिटिव वर्जन होता है पॉजिटिव थ्री या फिर सिर्फ थ्री, तो ये इसकी absolute वैल्यू होती है। इसे हम नंबर लाइन पर भी दिखा सकते हैं। ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड में कहीं पर नेगेटिव थ्री होगा। यहाँ पर अगर नेगेटिव थ्री है तो ज़ीरो और नेगेटिव थ्री की डिस्टेंस, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस थ्री यूनिट्स के बराबर है। इसका मतलब हुआ कि नेगेटिव थ्री की absolute वैल्यू थ्री होती है। तो आइए अब हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। हमें यहाँ पर इन सभी को स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट के ऑर्डर में लगाना है और हमने इन सभी को यहाँ पर सिंप्लीफाई कर लिया है। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर इन सभी में सबसे छोटी वैल्यू, सबसे छोटी वैल्यू है ये absolute वैल्यू ऑफ ज़ीरो, जो कि ज़ीरो के बराबर होती है, और इसके लिए हमें यहाँ पर ये वाली क्वांटिटी दे रखी थी। तो सबसे पहले आएगी absolute वैल्यू ऑफ ज़ीरो, इसके बाद सेकंड लार्जेस्ट है यहाँ पर ये वाली वैल्यू, हमारी ये वाली वैल्यू, और इसके लिए जो एक्सप्रेशन हमें दे रखा था वो था absolute value of nine minus seven, absolute value of nine minus seven. तो ये हमारा सेकंड लार्जेस्ट हो गया। अब इसके बाद है, इसके बाद आता है हमारा absolute value of negative three, तो इसको हम यहाँ पर यहाँ लिख लेंगे। तो अब इससे बड़ी वैल्यू क्या है हमारे पास यहाँ पर, इससे बड़ी वैल्यू है हमारे पास absolute वैल्यू ऑफ फाइव। तो absolute वैल्यू ऑफ फाइव यहाँ पर हमारे पास यहाँ आ जाएगी, और इसके बाद हमारे पास सिर्फ एक वैल्यू बची हुई है, एक क्वांटिटी बची हुई है ये वाली, यानी कि ये एक्सप्रेशन जो हमें दे रखा था absolute value of five minus fifteen. तो अभी इसके आगे मेरे पास जगह नहीं है तो मैं इसे यहाँ नीचे लिख देती हूँ। तो हमारी greatest वैल्यू है फाइव माइनस फिफ्टीन की absolute वैल्यू। तो ये हो गया हमारा स्मॉलेस्ट से लार्जेस्ट का ऑर्डर।